हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे सूजी का हलवा जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। इसे बच्चे बड़े सभी बहुत ही पसंद से खाते हैं। तो चलिए सूजी का हलवा बनाना शुरू करते हैं। सूजी का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले पर एक कढ़ाई रख दिए हैं और कढ़ाई को गर्म कर लेंगे।
हम यहाँ
हम यहाँ पे एक कप सूजी का हलवा बना रहे हैं। एक कप सूजी का हलवा बनाने के लिए आधा कप घी मैंने इसमें डाल दिए हैं। घी में सूजी का हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है और घी गर्म होने के बाद इसमें हम सूजी डाल देंगे और सूजी को अच्छे से भूनेंगे। सूजी को हम तब तक भूनेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए, तभी सूजी का हलवा अच्छा लगता है। यहाँ पर मैं एक पैन ले ली हूँ और इसमें एक कप सूजी के लिए तीन कप पानी डाल दे रही हूँ इसको गर्म करने के लिए।
है।
और बीच-बीच में सूजी को चलाते रहें ताकि हमारा सूजी जो है नीचे से जले ना, और इसको लो मीडियम पे ही भूनेंगे। यहाँ पर एक कप सूजी के लिए आधा कप चीनी मैं गर्म पानी में डाल दी हूँ और इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसका चाशनी नहीं बनाना है, सिर्फ इसको पानी में मिला लेना है और सूजी को अच्छे से भूनते रहना है। सूजी को जितना भूनिएगा उतना ही हलवा अच्छा होगा। अब हम यहाँ पे जो चीनी वाला पानी है उसको हलवे में डाल लेंगे और एक हाथ से धीरे-धीरे चलाते रहेंगे ताकि हमारे हलवे में गुठली ना आए, नहीं तो हमारा हलवा जो है वो अच्छा नहीं बनेगा। देखिए यहाँ पे हमारा जो हलवा का पानी है वो लगभग सूख गया है। अब हम इसको चलाते रहेंगे। यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट पहले से काट कर रखी थी और इसको मैंने इसमें डाल दिए और इसको अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा हलवा जो है बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।